नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मेष राशि वालों 2020 तो अब समाप्त होने को है और बहुत सारे उतार चढ़ाव देखने को भी मिले, लेकिन ये जाते जाते 2020 क्या देकर जाएगा इस नवंबर और दिसंबर के महीने में, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मेष वालों, अगर हम नवंबर के महीने की ग्रहों की चाल की बात करें तो देखिए आपके मेष राशि वाले जो हैं, यहाँ पर देखिए आपके धन भाव में आ, यहाँ राहु देव बैठे हैं वृषभ राशि में धन भाव में, और चंद्रमा आपके लग्न में रहेंगे, शुक्र आपके छठे भाव में है, सूर्य बुध एक साथ सप्तम भाव में है, मंगल आपके बारहवें भाव में मंगल दोष बनाकर बैठे हैं। अब यहाँ पर आपको लगेगा कि आप एकदम से फ्री माइंड में हैं, स्वतंत्र और हर तरह से समर्थ। लेकिन अब बारहवें भाव का मंगल है तो सब कुछ तो देगा, पर थोड़ा सा क्रोध भी देगा, थोड़े से वैवाहिक जीवन में परेशानी भी देगा, थोड़ा सा देगा लेकिन देगा। इसके अलावे अब चूंकि यहाँ पर आपके दूसरे भाव में राहु हैं तो यकीनन धन लाभ तो करवाएंगे। अब आप बहुत सारी ऐसी जिम्मेदारियां होंगी जिसको आप बेहतर तरीके से निभा पाएंगे। अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए नए नए आइडियाज़ आएंगे आपके पास। अगर आप जॉब करते हैं तो कुछ ऐसा काम करेंगे कि आपके अंदर छुपी हुई प्रतिभा बाहर निकलेगी। इस समय आप बस ये समझ लें कि थोड़ा सा स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा, क्योंकि बारहवें स्थान में मंगल बैठे हैं तो निगेटिव समस्या तो देंगे। अपनी आंखों का भी ख्याल रखिएगा, ज़रूरत से ज़्यादा मोबाइल में या टेलीविज़न देखना बंद कीजिए, ज़्यादा ज़्यादा कंप्यूटर पे काम मत कीजिए। अगर आपका वो काम ही है तो थोड़ा सा अपनी आंखों का ख्याल रखिए, बीच बीच में आराम लें। इस समय वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा कष्ट है, यानी किसी बात को लेकर पति पत्नी में कहीं विवाद ना हो जाए, ध्यान रखिएगा। संतान के पढ़ाई को लेकर थोड़ा सा आपके मन में असंतुष्टि हो सकती है, कहीं आप भी अपने पिता से ना उलझ जाएं। अब कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपको परेशान करेगी, तो आप इसको ठीक कर सकते हैं, क्योंकि आपको पहले से मालूम होता है कि ये चीज़ होने वाले हैं, तो संभालें अपने आप को। हालांकि अच्छे कार्य भी होंगे, जैसे कि घर परिवार में पूजा पाठ होना, कोई शुभ मंगल कार्य होना, शॉपिंग होना जैसी चीज़ें हैं। हालांकि ये महीना आपके जीवन में ढेर सारे बदलाव लेकर आएगा। लेकिन मेष वालों, अगर हम ओवरऑल जानना चाहें तो क्या कुछ बदलने वाला है, आइए हम जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो हम जानते हैं विस्तार से कि आपका धन के मामलों में क्या होगा। आर्थिक रूप से थोड़ी बहुत समस्याएं समाप्त होंगी, क्योंकि यहाँ आपका दिमाग एक्टिव है।
संभव है कि आप नए नए आइडियाज़ के थ्रू आप पैसे कमाएं। जॉब करते हैं तो यकीनन आपकी तनख्वाह बढ़ेगी, इंक्रीमेंट हो रहा है, बढ़त हो रही है। और इस समय आप अगर अविवाहित हैं तो विवाह तय हो सकता है, क्योंकि इस समय आपको आकस्मिक रूप से धन आ रहा है, आपको गिफ्ट के रूप में पैसे मिलते, आभूषण मिलते दिखाई दे रहे हैं, तो यकीनन ये समय अच्छा है। लेकिन बड़े बड़े रिस्क लेकर धन कमाने के लिए मत निकलिएगा, क्योंकि उतना भी अच्छा नहीं है, आप नुकसान में आ जाएंगे। रिस्क वाला काम करने से बचिए। विपरीत परिस्थिति में धैर्य बनाए रखें और यही धैर्य आपको तरक्की भी कराएगा। मेहनत कीजिए, ये महीना मेहनत का फल देगा। लेकिन अगर हम आपके जॉब की बात करें या फिर आपके व्यवसाय की बात करें तो यहाँ पर आप अपने बलबूते कोई बड़ा निर्णय लेते भी नजर आएंगे। करियर के मामलों में देखिए, किसी भी तरह का जैसे छोटी छोटी वाद विवाद जैसी चीज़ें हैं, आपको परेशान कर सकता है। हालांकि आप जहां काम करते हैं बहुत सारे लोग एक साथ मिलकर काम करते हैं, लेकिन हो सकता है यहाँ पर कुछ लोग आपके बातों को इग्नोर करें, आपके बातों को ना सुने। तो ऐसे में बहुत लोग ऐसे भी होंगे जो आपके छवि को, जो एक बहुत ही खूबसूरत सा छवि होता है मेष वालों का, उसको ख़राब करने की कोशिश करें। तो ऐसे लोगों से संभल के रहिए जो अच्छे लोग नहीं हैं। और कहीं भी किसी भी तरह का कोई भी आप अपना ऐसा कुछ छोड़कर मत रखिए कि लोग उसका फ़ायदा उठाएं। तो यहाँ पर देखिए, अगर आप कोई मीटिंग में हैं, बहुत सारे लोगों आप सीनियर के साथ हैं, तो कहीं कोई छोटी मोटी भूल ना हो जाए इसका भी ध्यान रखिएगा, नहीं तो इसका असर आपके आने वाले समय पे पड़ेगा। खर्च हो रहे हैं पर पैसों को बचा कर रखना सीखिए, क्योंकि इस समय खर्चे ज़्यादा हो रहे हैं, तो ऐसे में नुकसान में मत जाइएगा। बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की। थोड़ी सी आपको अपने चेहरा, अपना गला, अपनी आंख की समस्या का ध्यान रखना है, यानी कि फेस वाला एरिया का खास ख्याल रखना होगा। पानी वगैरह पीते रहें, एक्सरसाइज करें और अभी वायरस का वक्त है तो संभल के रहिए और योगाभ्यास जरूर कीजिए। दूसरी तरफ जो महिलाएं हैं उनको भी अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। बात करते हैं घर परिवार की। पारिवारिक जीवन में थोड़ी संभल के रहना होगा, क्योंकि बारहवें भाव का मंगल क्रोध बढ़ा रहा है। अब क्रोध पे काबू तो रखना ही है, नहीं तो हो सकता है अपने ही घर में आप कुछ ऐसा बोल दें, मर्यादा का ध्यान न रहे क्रोध में आकर, जिससे रिश्तों में दरार आ जाए। ये चीज़ें मत कीजिए, क्योंकि कलह क्लेश जैसे योग बढ़ रहे हैं। शांत रहिए, वहाँ से हट जाइए। दूसरी तरफ इसमें अपना मकान भी देंगे मंगल।
तो यहाँ आप कोई भी बड़ा फैसला लीजिए तो अपने घर वालों से बातें करके ही लीजिए और अपने घर में जो आपके सदस्य हैं उनके स्वास्थ्य का भी थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। हालांकि सुकून है, अगर आप विदेशी कोई काम करते हैं, विदेशी विदेश में आपके घर के अपने लोग रहते हैं, इस समय उनके संपर्क में आप रह सकते हैं और ये समय खूबसूरत है। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए। आपको रोज़ सुबह भगवान सूर्य को प्रणाम करना ही चाहिए, क्योंकि आपका भाग्योदय होगा और एक सकारात्मक ऊर्जाएं आएंगी। हनुमान चालीसा पढ़कर दिन की शुरुआत तो करना ही है आपको। बात करते हैं आपके लव रिलेशनशिप या वैवाहिक जीवन की। देखिए, यहाँ आप सावधानी के साथ, अगर आप किसी से लव हैं, में हैं तो सावधानी के साथ रहिए और ऐसे लोगों से अपने संबंधों के बारे में मत चर्चा कीजिए जो लोग किसी के भी सामने कुछ भी बोल देते हैं। तो अपने राज को राजी रहने दें। और इस समय आप अगर सिंगल भी हैं तो भी आपके जीवन में कोई दस्तक देगा। लेकिन अगर आप वैवाहिक जीवन में हैं, शादीशुदा हैं, तो संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं, तो आप इसके लिए प्रयास कर सकते हैं। नया मेहमान घर में आने के योग हैं। हो सकता है आप अविवाहित हैं, आपका विवाह हो जाए, आप संतान की प्राप्ति की चाहत रखते हैं, आपको संतान की खुशखबरी मिल जाए। दूसरी तरफ आपके लव रिलेशनशिप के कारण हो सकता है आपके अपने ही परेशान रहें, तो ऐसे में देखिए अपने लव को सम्मान दीजिए, अपने लव को संभाल के रखिए और ऐसा कुछ परिस्थिति आता है तो शांत रहकर चीज़ों को हैंडल करें, आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। जानते हैं दिसंबर के महीने में ग्रहों की चाल क्या कहती है। देखिए, शुक्र आपके सप्तम भाव में रहेंगे, सूर्य केतु बुध तीनों ही एक साथ आठवें भाव में हैं, शनिदेव गुरुदेव के साथ दसवें भाव में रहेंगे और इस समय धन कमाने के नए नए अवसर भी आपको मिलेंगे। लेकिन अपने ही लोग धोखा देंगे तो जरा संभल के रहिएगा। दिसंबर के महीने में बेवजह के वाद विवाद जैसी चीज़ों से आपको बचना होगा और किसी भी तरह का कोई भी, चाहे वो धन की हो, प्रॉपर्टी संपत्ति की हो, अपने लोग यहाँ आपका इस्तेमाल करते आपको धोखा देते नजर आ रहे हैं। सावधान रहें और किसी भी तरह का वाद विवाद से बचिए। मंगल देव आपके बारहवें भाव में हैं, तो ऐसे में हालांकि कितना भी मुसीबत आ जाए आपके लिए एक सुरक्षा कवच का ही काम करेंगे, तो आपको यहाँ फायदा तो होगा मंगल से। संतान को लेकर जो चिंताएं अभी तक चली आ रही थी वो कम होगी। थोड़ा खर्च सोच समझ कर कीजिए, क्योंकि इस समय लापरवाही के चक्कर में आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं देंगे, धन के आप सही तरीके से इन्वेस्टमेंट पर ध्यान नहीं देंगे, तो आप धन के मामलों में थोड़े संभल के ही रहना होगा। किसी पर भी ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा ना करें, वरना पैसे आपके हानि हो सकते हैं।
अगर वैसे तो दिसंबर के महीने के अंत में यहाँ पर देखिए शनिदेव आपके दसवें भाव में है, करियर के भाव में है, तो यकीनन जो विद्यार्थी हैं जॉब की प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं उनको एक अच्छी जॉब मिलेगी, एक नए राह पर आप चलेंगे और आपको तरक्की भी मिलेगी। पार्टनरशिप में कोई काम करते हैं तो लाभ ही लाभ है और अपनों के साथ भी समय बिताते हुए दिसंबर के महीने में नजर आएंगे। तो दिसंबर का महीना शुरुआत में थोड़ा सा है, लेकिन अंत में आपके लिए बहुत खूबसूरत से समय परिवर्तन होंगे, आप उसके लिए तैयार रहिए। क्या करें, ज़्यादा कुछ नहीं, हनुमान चालीसा पढ़कर ही आपको दिन की शुरुआत करना है। और अगर जैसे नए वर्ष में लोग गिफ्ट देते हैं, आपको भी देना है तो इत्र, सुगंधित चित्र चीज़ें जो होती हैं, परफ्यूम वगैरह, उसका ही गिफ्ट दें तो आपका जो शुक्र यहाँ पर उतना अच्छा फल नहीं देता है, तो इत्र वगैरह अगर आप गिफ्ट देंगे तो यकीनन आपके ऊपर थोड़ा सा अच्छा प्रभाव पड़ेगा, आपका थोड़ा सा और भाग्य मजबूत होगा। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।